हालो आपको बहुत बहुत स्वागत है मीचे एक और नहीं वीडियो में तो आज की वीडियो मैं रिवियो करने वाला हूँ डोगा फॉक्सी मॉड का यह सिर्फ मॉड इसके साथ मैं आपको अटमाइजर देखने के लिए नहीं मिलता है और यह जो कि यह इसको बनाया है और व यहां पर आपको ब्रेंडिंग मिल जाती है जहां से यह आपका बना हुआ है और वेप की तरफ से www.ogway.com बढ़ अगर आप इसे लिना चाहते है तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी जहां से जाकर के आप इसे ले सकते हैं यह आप लोगों को इंडिया में एविलेबल है एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा यहाँ आपको देखने के लिए जाता है एक स्क्रैच कोड जिसे स्क्रैच करके आप देख सकते हैं कि आपको यह डिवाइस है यह और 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 पिर फेक है उसी साथ में बॉक्स के उपर और कुछ लिखा हुआ नहीं है बस यहा और कोई भी चीज़ें नहीं है आपको यहाँ पर एक गाइड देखने के लिए मिल जाती है जिसे मैं आप लोगों सब्सक्राइब जरूर से पढ़ ले एक बार यूज करने से पहले और यह रहा हमारा में डिवाइस तो यह हमारा फ्रंट इसके उपर आपको एक क्लियर प् बटनी करता है साइड में आपको यहाँ पर मिल जाता है क्विक रिलीज जो कि इस डिवाइस का बहुत ही अच्छा फंक्शन है आप इसको पर कोई सा भी आर्डिय लगाते हैं या फिर कोई भी टेंक लगाते हैं तो इसके उपर आप बस इस बटन को दबाएंगे और हाफ इसको लगाने के बाद आपको हाल्ट का सा रिक्रेट करना पड़ेगा और आपको डिवाइस के अंदर कस जाएगा तो यह बहुत अच्छी है बैटरी सेक्शन भी है पीछे की तरफ आपको देखने के लिए मिल जाता है जिसमें क्लियरली मेंशन कर रखा है प्लस और माइन का जो की कमपार्टमेंट है काफी अंदर दे रखा है तो पहले आप पीछे की साइट से इसको लगाएं और उसके बाद फिर आगे पुश करें तब जाकर यह बैटरी लगेगी फरस्टाइम में मुझे लगी नहीं तो मुझे लाग रहा था कि 18650 नहीं है फिर मैंना बॉक द्वास्टिक है और हड़ फ्लास्टिक के डीटनी तो नहीं चाहिए बता अप ब्लास्टिक थोड़ी एलपकी आप को पता है कि खिरेग में आ गया है तो अब मैं इसको पर लगा लेता हूँ atomizer तो इसके साथ में आपको कोई बेटा नजर नहीं मिलता है बट यहां पर जो मैं atomizer यूज करने वालों इसका नाम है sprint smm जो कि वूटफो की तरफ से है लगाने के लिए आपको इसके ये quick release button को दबाना है इसको लगा कर इसको लगाना और निकालना बहुत easy हो गया और उसे पहले अगर मैं आपको इसके cap को लगा कर दिखा हूँ तो यहां पर आपको दो magnet यहां पर है दो magnet जो आपकी यह वाली है वो इसके उपर buttons को लगेंगे और इक magnet यहां पर इसकी डिवाइस है इसको लगाने के बाद में इसकी display यह काफी दाद डेम हो जाती है वह इसका कॉन है तो फिलार इसके बारे में और कुछ ना बोलते हुए सीधा सीधा मैं आपको दिखाता हूँ इसके pros और कुछ कितना होने वाला है तो जैसे कि आप लोग ने देखा यह था इसका अब हम बात कर लेते हैं इस डिवाइस के कुछ प्रोजन कुछ कॉंस की तो सबसे पहला प्रो यहां पर आपको क्विक रिलीस दी गई है वो मुझे काफी अच्छा लगा और यह फीचर काफी अच्छा है इनोबेटिव है और मेरे खाल से शाथ पहला यह एक ऐसा मौड है जिसके अंदर यह चीज लाई गई है और दूसरा फायर बटन में इसका काफी अच्छा है क्लिकी फायर बटन है और इसका वेट बहुत ही अच्छा वेट हाथ में लेते के साथ ही आप लोगों को ऐसा लग अब बात करी जाए इसकी इंटर्नल्स की चिपसेट की तो इसका चिपसेट बहुत ही एज़ी है कि वह आपको इसमें दो चीज़ा देखने के लिए मिलते हैं वह एक है वाटेज और दूसरा है आपका वोल्ट तो दौन ही चीज़ा बहुत ही अच्छी है डबल लेटिंग स बहुत होती है वह कोई प्राब्लम आपको देहीं देखने वाली है अभी इस वीडियो के साथ में एक और वीडियो डालने वाला हूं वह है लिफ्प्रो टूहेंडडेगे एंटिंग प्राब्लम मिलते थी बट इसके अंदर ऐसी कोई भी परिशानी नहीं है दूसरा मैं आ तर फील करने वाली कोई भी परिशानी नहीं होगी, क्योंकि इसके अंदर कोई भी fancy चीजन नहीं देगी है, जैसे कि Curves हो गए, या फिर temperature control, या फिर आपकी और भी सारी चीजन जो कि TCR होता है, इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत ही बढ़ी है डिवाइस है, और definitely recommended है, नीचर डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगी, इमास जाकर करके आप इसे ले सकते हैं, तो आज की वीडियो के लिए बास इतना ही है, अगर आपको ये वीडियो फसंद आई हैं, से लाइक करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें,